हेलो दोस्तों, बैंकिंग प्रो यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। आज S B I P O clerk का जो S B I clerk 2020 pre level का पज़ल का ये सीरीज चल रहा है और ये पज़ल नंबर थर्टी है और बहुत ही आसान सा पज़ल है। जो पिछला जो पज़ल था उसी के सिमिलर टाइप ये पज़ल है, अरेंजमेंट है। चलिए क्वेश्चन को पढ़ते हैं बिना टाइम को वेस्ट किए और क्वेश्चन को पढ़ते हुए मैं आप लोगों को समझाने की कोशिश करूँगा। देखिए यहाँ लिखा हुआ है सिक्स पर्सन है, अभय है, Bindu, Carol, Drishti, Gagan and Hitesh participated in a racing running race and each of them completed the race in a different position. अब देखिए पोजीशन तो डिफरेंट होगा ही, कोई फर्स्ट है, कोई सेकेंड है, थर्ड, फोर्थ, फिफ्थ, इस तरह से सिक्स पोजीशन होंगे। Drishti finish the race after only two person finish the race. Hitesh is the person to finish the race exactly before exactly before Abhay and exactly after Carol. Gagan is not the first person to finish the race, Abhay comes last in the race. तो पज़ल को पढ़ने के बाद अब ये क्लियर है कि इसका ये रैंकिंग टाइप का अरेंजमेंट होगा। तो हम लोग इस तरह से अरेंज कर सकते हैं कि देखिए पज़ल को हम लोग पोजीशन देना है, ठीक है। तो पोजीशन देना है तो सिक्स परसेंट है तो सिक्स पोजीशन बनेगा, तो सिक्स पोजीशन बनेगा तो ये पहला हम लोग ऐसे रख सकते हैं, दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा या छठा। पोजीशनिंग अगर हम लोग करना चाहेंगे तो ये फर्स्ट पोजीशन, ये सेकेंड पोजीशन, ये थर्ड पोजीशन, ये फोर्थ पोजीशन, ये फिफ्थ एंड ये सिक्स्थ। लास्ट वाला जो क्या है वो है सिक्स्थ पोजीशन। अब हम लोग मेन जो है उसको पढ़ते हैं, मेन जो कंडीशन दिया गया है, तो कंडीशन हमारा यहाँ से शुरू है, ठीक है। Drishti finish the race only after two person finish the race. जब दो लोग अपना रेस को फिनिश करते हैं, ख़त्म करते हैं, तब दृष्टि अपना रेस को क्या है दौड़ के ख़त्म करती है। यानी दो लोग दौड़ लेते हैं, उसके बाद दृष्टि कंप्लीट करती है अपना दौड़, यानी कि दृष्टि का पोजीशन क्या होने वाला है, थर्ड होने वाला है। समझ में आ रहा है? दो लोग, देखिए दो लोग अपना रेस कंप्लीट करते हैं तब जाकर के दृष्टि का रेस कंप्लीट होता है, यानी कि दृष्टि का पोजीशन थर्ड है। ओनली वाला केस हमेशा एग्जैक्ट होता है पूरा। देखिए ओनली वाला जब भी आपको कोई सेंटेंस मिले इसका मतलब वो डेफिनेट कंडीशन है, ये एडजस्ट हो जाएगा हमारा अरेंजमेंट में, ठीक है। तो इसलिए हम लोग इसको अरेंज कर देते हैं डायरेक्टली किस पे, तो ये डायरेक्टली हमारा अरेंज हो जाएगा यहाँ पे।
तो दृष्टि, तो दृष्टि का पोजीशन जो आ जाएगा वो कहाँ जाएगा, वो आ जाएगा हमारा थर्ड पे, ठीक है। उम्मीद कर रहा हूँ कि आपको लोगों को समझ में आ रहा है, बहुत ही आसान सा पजल है। तो दृष्टि का पोजीशन थर्ड है क्योंकि दो लोग फिनिश करते हैं रेस, उसके बाद दृष्टि का नंबर आता है जो कि वो फिनिश करती है। ये लाइन समझ में आ गया। Hitesh is the person to finish the race exactly before Abhay. Abhay से जस्ट पहले हितेश है, तो इसी कंडीशन को मैंने नोट करके रखा है। देखिए अभय से जस्ट पहले कौन है, हितेश है, जस्ट पहले, इसके बीच में कोई तीसरा पर्सन नहीं आने वाला है, ठीक है। तो ये दोनों कंसेक्यूटिव है, मतलब पहले अभय, पहले हितेश किया होगा कंप्लीट, उसके बाद अभय, क्योंकि अभय से जस्ट पहले बोला है हितेश ने कंप्लीट किया है। और क्या बोला है, and exactly after Carol, Hitesh is the person to finish, Hitesh is the person to finish the race exactly before Abhay, Abhay से जस्ट पहले, एंड एग्जैक्टली आफ्टर कैरोल, तो कैरोल के बाद, इसलिए ये कंडीशन को नोट किया गया है कि कैरोल के जस्ट बाद हितेश का नंबर है, कैरोल के बाद हितेश का नंबर आएगा और हितेश जो है वो अभय से जस्ट पहले है, इस तरह से लिखा हुआ है, यानी कि ये तीनों जो लाइन है वो एक साथ आना है, ठीक है। इसलिए मैंने इसको ऐसे लाइन कर लगा रखा है कि ये तीनों पर्सन हैं कि एक साथ फिनिश करते हैं, एक साथ मतलब एक के बाद एक फिनिश करते हैं, पहले कैरोल करेगी, फिर हितेश करेगा, फिर अभय करेगा फिनिश, ठीक है। अब जो है वो लास्ट लाइन पढ़ते हैं, Gagan is not the first person to finish the race. अब देखिए इस लाइन को होल्ड करते हैं, गगन फर्स्ट पर्सन नहीं है, ठीक है। Abhay comes last in the race, देखिए अभय से रिलेटेड यहाँ भी कंडीशन था, यहाँ भी था, तो अभय का पोजीशन हम लोग को डेफिनेटली दे दिया है कि अभय का पोजीशन क्या है, वो लास्ट है, तो अभय को हम ये लास्ट वाले पोजीशन पे हम लोग ऐसे बैठा देते हैं। अब अभय से रिलेटेड क्या दिया था कि अभय से पहले हितेश है और हितेश से पहले कैरोल, तो ये तो अरेंज हो जाएगा। अभय से पहले क्या है, हितेश है, और हितेश से पहले कौन है, कैरोल है, तो कैरोल को भी अरेंज कर लेते हैं। हाँ, एक पोजीशन फर्स्ट के बारे में दिया हुआ था जिसको हम लोग नहीं लिखा था, Gagan is not the first person to finish the race. Gagan जो है पहला व्यक्ति नहीं है जिन्होंने रेस को कंप्लीट ख़त्म किया है, तो Gagan is not the first person, तो गगन कहाँ चला जाएगा, सेकेंड पर्सन चला जाएगा, ठीक है। अब एक जो नाम है वो बच गया है, वो अब आपका आएगा फर्स्ट प्लेस पे, तो देखते हैं बिंदु, तो बिंदु जो है वो आपका फर्स्ट पोजीशन पे रेस को फिनिश करेगा, तो बिंदु हमारा फर्स्ट प्लेस होगा। बहुत ही आसान सा पजल था, इस तरह का puzzle I B P S clerk के प्री में देखने को मिलता है, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ इस तरह का पजल आएगा तो आप सॉल्व कर लेंगे, बहुत ही चुटकी में सॉल्व होने वाला पजल है। तो उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो अच्छा लग रहा होगा, और इस तरह का वीडियो आपको पसंद है तो आप चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, तैयारी मजबूत रखिए। एग्ज़ाम कभी भी हो सकता है, एसबीआई वाला हमेशा क्या करता है कि एग्ज़ाम हमेशा बहुत जल्दी ले लेता है। अभी कोई कंडीशन नहीं है कोविड को लेकर के, बट पोस्टपोन का भी न्यूज़ आ रहा है, पर एग्ज़ाम होगा, डेफिनेटली होगा और बहुत ही सरप्राइजिंगली होता है। इसलिए आप अपना तैयारी रेडी रखिए, आप तैयार रहिए, किसी तरह का कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। इस बार सिलेक्शन लेना है मतलब लेना है। तो आज आज के वीडियो में इतना ही और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक घर में रहिए, स्वस्थ रहिए, अच्छा से रहिए, अपना और अपने घर वालों का ख्याल रखिए। धन्यवाद।